कर रहे थे। मैंने आपसे कहा कि सिद्धि के चार मूल स्तंभ होते हैं। अक्सर हम ऐसा सोचते हैं कि यदि मैं कोई विशेष मंत्र जप कर लूँ तो मुझे सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। उदाहरणार्थ कहा जाता है कि माँ सरस्वती के मंत्र के जप से या आदित्य हृदय स्तोत्र के जप से या भगवान सूर्य नारायण पर ध्यान लगाने से उनके मंत्र जप से मनुष्य को वाक सिद्धि प्राप्त होती है। इसके पीछे जानते हैं मूल रहस्य क्या है? ये नहीं कि पुनरुक्ति करने से, तोता बनकर मात्र मंत्र जपने से सिद्धि प्राप्त हो गई। इसके पीछे तात्पर्य है कि जिस समय एक अच्छा साधक जो है मंत्र जप रहा है, उस समय वो कुछ और नहीं कर रहा होगा, कोई विचार नहीं ला रहा होगा, कुछ बोल नहीं रहा होगा और किसी की निंदा नहीं कर रहा होगा, किसी के बारे में गलत सोच नहीं रहा होगा, जिससे कि उसका जो मन है एकाग्र होना शुरू हो जाएगा। परंतु हजारों वर्ष पहले ऋषि मुनियों ने जाना कि जो जप कर रहा है व्यक्ति, जिसको मंत्र जो है कंठस्थ हो गया, वो अक्सर मात्र जप ही कर रहा है, ध्यान नहीं लग रहा उसका। मन जो है निरंतर किसी और दिशा में जो है भाग रहा है। यदि मन किसी और दिशा में भाग रहा है तो जप का सिद्धि के दृष्टिकोण से कोई लाभ नहीं। एक व्यवहारिक दृष्टिकोण से चाहे शायद थोड़ा सा हो कि वही व्यक्ति एक संग में बैठकर हो सकता है ईर्ष्या के भाव से, द्वेष के भाव से निंदा करे या दूसरों की चुगली करे इत्यादि, कम से कम वो तो नहीं कर रहा। तो फिर उन्होंने सत्संग बना दिया कि हर समय अच्छा मंत्र जप नहीं हो सकता, इसलिए क्यों ना कुछ समय वो ऐसी संगति में बैठे जहां पर भगवान का चिंतन हो रहा है या एक शुभ चिंतन की बातें हो रही हैं। परंतु ये फिर देखा गया कि उसमें भी सबका मन नहीं लगता, तैयार होने की ज़्यादा पड़ी रहती है बजाय कि सत्संग में जाकर ध्यान लगाने की, कुछ ग्रहण करने की, कुछ धारण करने की। तो उन्होंने कहा कि स्तोत्र बना दिए जाएं, जल्दी जल्दी ये याद भी नहीं होंगे और जपने में भाव भी रहेगा मनुष्य का, और ये नहीं कि मन कहीं और चला गया और स्तोत्र चला जा रहा है।
उदाहरणार्थ यदि आपको ललिता सहस्रनाम याद हो तो कितना ही कंठस्थ क्यों ना हो, यदि उसको आपको कंठ से बोलना है, स्मृति से बोलना है, तो आपका मन कहीं और नहीं भटकेगा, क्योंकि वो बीच में ही टूट जाता है। परंतु उन्होंने ये भी जाना कि जब एक ही मंत्र को निरंतर हम उसका उच्चारण करते रहते हैं तो उससे जैसे पत्थर पर पानी गिरता रहे बूंद बूंद तो पत्थर को भी काट देता है कि मन की कुछ धारणाओं को तोड़ने के लिए जप आवश्यक है। फिर उन्होंने माला मंत्र अर्थात बहुत लंबे मंत्र या मंत्रों के आगे तार एक शब्द लगा दिया, जैसे वर्णमाला या अक्षमाला जो हमने पहले आपको बताया हुआ है, अ से क्ष तक प्रयोग होता है, उसमें भी मन लगा रहता है। परंतु मन का लगाना इतना आवश्यक क्यों है? पहला स्तंभ हमने आपको बताया सत्य, कि सत्य वचन, सत्य आचरण, सत्य भाव। जो व्यक्ति इसको धारण कर लेता है उसका अधिकतर काम तो हो गया, क्योंकि यही सबसे कठिन है। किन्हीं से मैं बता रहा था कुछ दिन हुए कि मनुष्य झूठ कब बोलता है? जब आपको या तो कुछ छुपाना है या आपको किसी को प्रभावित करना है, या तो कुछ है जो छुपाया जा रहा है या कुछ ऐसा है जो नहीं है और दिखाया जा रहा है। दोनों ही असत्य हो जाते हैं, दोनों ही मिथ्या हो जाते हैं। इसलिए भगवान महावीर ने कहा, मैं वस्त्र भी नहीं पहनूँगा, मैं इतना घोर सत्य का जीवन जो है जीना चाहता हूँ। नागा संतों ने कहा, हम निर्वस्त्र हो जाएँगे, दिगंबर हो जाएँगे, कि यदि अपने पास कुछ होगा ही नहीं, कमंडल के अलावा एक जल के शायद वो भी नहीं, तो फिर छुपाने को रहा ही क्या, प्रभावित करने को किसी को रहा ही क्या। और ये इतनी बुरी तरह है, मनुष्य इस जाले में फंसा होता है कि मैं प्रभावित कर दूँ, कि लोग मुझे जाने, चाहे चार ही लोग क्यों ना हों, चार ही लोगों में बैठूं, वो मुझे विशेष माने, क्योंकि मैं हूँ विशेष। ऐसा अधिकतर लोग मानकर चलते हैं। अगर वो मुझे विशेष मानते हैं, कुछ गलत नहीं कर रहे, क्योंकि मैं तो बहुत विशेष हूँ ही।
पर वो भूल रहे हैं, जानते नहीं, मेरी सत्ता को समझ नहीं रहे। इतनी अधिक ऊर्जा जो है व्यर्थ होती है इसमें, इतना अधिक तप का क्षीण होता है, तप का हनन होता है जब मनुष्य असत्यभाषी होता है या असत्य भावी होता है या असत्य आचरण वाला होता है। मात्र एक अ का ही अंतर है सत्य और असत्य में। अ से ही अहम है, अहम आया और सत्य सत्य में तुरंत बदल जाता है। पर कई बार क्या होता है कि आप सत्यभाषी हो, सत्यभावी हो और सत्य आचरण वाले हो, तब भी सिद्धि की प्राप्ति नहीं होती। ऐसे बहुत से परम अहंकारी मनुष्य हैं इस पृथ्वी पर जो सत्यभाषी हैं। वो कहते हैं मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं जैसा है वैसा ही बताऊंगा। हालांकि उन्हें पता नहीं जैसा है वैसा ही, परंतु वो ऐसा मानकर चलते हैं कि ना केवल कि मैं सत्य जानता हूं, केवल मैं सत्य जानता हूं। बस केवल का जो प्रयोग है वो बदला है इस वाक्य में। तो जो सत्य के पथ पर चल पड़ा है, सिद्धियां उसको ऐसे प्राप्त होंगी जैसे अग्नि को देखकर पतंगे आते हैं। जिस सिद्धि के लिए आप प्रयत्नशील भी नहीं हैं, वो भी आकर आपकी झोली में गिर जाती है। और ये मैं दावे के साथ कहता हूं, यदि आप कर कर देखिए, यदि ऐसा नहीं हो अपना नाम बदल लेना, जो मर्जी रख लेना, वास्तव में ही कुछ अच्छा नाम रखिए। परंतु दूसरा स्तंभ है, कई बार सत्य, कई बार नहीं, कभी भी सत्य पर्याप्त नहीं होता। मात्र सत्य बोल देना अपने आप में पर्याप्त नहीं है, क्योंकि हम एक समाज में रहते हैं और समाज हम में रहता है। जिस प्रकार विष्णु जो है विश्व में रहते हैं और विश्व जो है विष्णु में रहते हैं, ठीक वैसे ही हम में समाज रहता है। क्योंकि जब मनुष्य अकेला बैठा होता है, किसकी बातों को लेकर दुखी हो रहा होता है, किसके चिंतन को लेकर दुखी हो रहा होता है, उस चिंतन में जिसमें दुख होता है, आप कभी भी देख लीजिएगा, एक व्यक्ति और जरूर होगा आपके अलावा। वो चिंतन किसी ना किसी को लेकर दुखदाई होता है, क्योंकि समाज आ गया है विचारों में।
जब आप बैठे हैं शांत चित्त होकर और किसी बात को लेकर दुखी हैं, मान लीजिए कोई विचार आया जिसने आपको दुखी कर दिया, आपके हृदय को विदीर्ण कर दिया, वो विचार किसी जीव का होगा, वो विचार किसी पहाड़ का नहीं होगा, वो विचार किसी पत्थर का नहीं होगा। अगर श्री हरि भगवान के इस विग्रह पर चोट लग जाए, आपको कभी भी उतना दुख नहीं होगा जितना कि होगा शायद किसी आपके अपने को चोट लगे। कहने को तो हम भगवान को अपना मानते हैं, परंतु वो तन्मयता, वो संबंध तब तक ईश्वर के साथ स्थापित नहीं हो सकता जब तक मनुष्य का मन न निर्मल हो जाए। असंभव है। इसीलिए इतने श्रेष्ठ भक्त हुए जो साधक नहीं थे, अगर साधना के दृष्टिकोण से देखा जाए, या बैठकर योग नहीं कर रहे थे, या ध्यान नहीं लगा रहे थे, या 20-20 घंटे का आसन नहीं लगा रहे थे, फिर भी सब समस्त सिद्धियों को प्राप्त कर बैठे हुए थे, क्योंकि उनका ईश्वर के साथ एक दृढ़ संबंध था। सच्चा और दृढ़ संबंध उसी व्यक्ति का ईश्वर के साथ हो सकता है जिसका मन निर्मल हो। जब तक मन की निर्मलता नहीं प्राप्त की, तब तक साधना की शायद पहली सीढ़ी अभी पार नहीं की। इतनी अधिक आवश्यक है, इतना अधिक आवश्यक है मन का निर्मल होना। और निर्मल होने का अर्थ क्या होता है? एक शब्द आता है संस्कृत में, हिंदी में मल, अर्थात जो बच गया। जो भी हम ग्रहण करते हैं, यदि हमने उसको स्वीकार कर लिया तो उसका कुछ ना कुछ मल अवश्य होगा, कुछ ना कुछ रेजिड्यू अवश्य होगा, कुछ ना कुछ उसकी राख अवशेष शेष जरूर रह जाएगी। जब कोई भी भाव हम धारण करते हैं जो हमें क्षीण करता हो, हमारे तप को, हमारी चेतना को, हमारे अंतष्करण को, वो कहीं ना कहीं मन के ऊपर मल छोड़कर जाता है। यदि लोहे के ऊपर मल लगा रहे तो उसको जंग लग जाता है। तो जिस भावना का हम त्याग ना कर पाए, वो आपको मलिन कर देगी। निर्मल होना है, निर्मल होने का अर्थ होता है कि हमने उस भावना को ग्रहण ही नहीं किया।
यदि हमने बचाकर नहीं रखा तो उसका कोई मल नहीं उत्पन्न होगा, कोई विक्षिप्तता नहीं पैदा होगी मन में। कोई किस भावना को, नकारात्मक भावना को कितनी तीव्रता से त्याग सकता है, यह निर्भर करता है वो कितना स्थित प्रज्ञ है, कितना ज्ञानी है। मनुष्य के दुख का मूल कारण केवल और केवल अज्ञान होता है। आशा है किसी से नहीं पूर्ण हो रही, दुख है, अज्ञानता है, आशा ही क्यों? इच्छा है मन में नहीं पूर्ण हो रही, दुख है, मूर्खता है, इच्छा ही क्यों? जो निर्मलता होती है मन की, कुछ वो आती है कर्म में स्थित होने से और दूसरा वो आती है भाव में स्थित होने से। कुछ इच्छा बल चाहिए, मनोबल चाहिए, इच्छा शक्ति चाहिए और कुछ मन की सात्विकता चाहिए। जितना अधिक मन जो है शुद्ध होता रहेगा, उतना अधिक निर्मल स्वयं होता रहेगा।